नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे स्टैटिक जीके के कुछ ऐसे पोर्शंस की जिनसे क्वेश्चन आता ही आता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सबसे महत्वपूर्ण है और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन तो ज़रूर पूछा ही जाता है नॉर्मली। UPPSC AE और UKPSC AE में स्टैटिक जीके के क्वेश्चन आएंगे, उनको ध्यान में रखते हुए ये वीडियो बनाया है। स्थापना 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। स्थापना 28 दिसंबर 1885 को ए ओ ह्यूम ने की थी। इन्हें पक्षी विज्ञान का पितामह भी कहते हैं। जो स्थान था वो मुंबई का गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय था। प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी। नामकरण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दादा भाई नौरोजी ने किया था। स्थापना के समय भारत के वायसराय लॉर्ड डफरिन थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा। प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। इसके अलावा अठारह सौ सत्तासी के मद्रास के तीसरे अधिवेशन की भी अध्यक्षता की थी इन्होंने। प्रथम गैर भारतीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में चौथे अधिवेशन की अध्यक्षता थी। प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। 1917 के कोलकाता के बत्तीसवें अधिवेशन में अध्यक्षता की। जबकि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू थी, जिन्होंने 1925 कानपुर में इकतालीसवें अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। उनमें से मैंने प्रमुख 10 क्वेश्चन यहाँ पे लिए हैं। भारत में सबसे ज़्यादा निर्यात होने वाला समुद्री खाद्य पदार्थ जमे हुए झींगा। किस वर्ष आईडीबीआई को पुनर्गठित किया गया था और भारतीय रिजर्व बैंक के नियंत्रण से अलग किया गया था? 1976। आईआरडीए द्वारा किस क्षेत्र का विनियमन किया जाता है? ये एज it is question है। ऑप्शंस मैंने यहाँ पर रखने की बजाय करेक्ट ऑप्शन को रख दिया है ताकि चीज़ें याद बनी रहें। आईआरडीए द्वारा किस क्षेत्र का विनियमन किया जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन है बीमा। इंडियन ओवरसीज बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है चेन्नई में। अदृश्य हाथों का सिद्धांत ये किसने दिया था? Adam Smith. विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ। भारतीय अर्थव्यवस्था में बीओपी संकट किस वर्ष आया? 1991। किसे क्रेडिट रेटिंग का प्रथम अन्वेषक कहा जाता है? मूडीज। कावेरी गिल अध्ययन संबंधित है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन से। किस कानून को भारत का व्यापारिक कानून कहा जाता है? अनुबंध कानून को। इसमें चार क्वेश्चन हम टिक कर रहे हैं, उनको आप जरूर एक बार और देखिए। विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट, क्रेडिट रेटिंग का प्रथम अन्वेषक, इंडियन ओवरसीज का बैंक मुख्यालय और आईडीबीआई को भारतीय बैंक रिजर्व बैंक के नियंत्रण से कब अलग किया गया था। आगे देखते हैं।
ये स्पोर्ट्स पर्सन की ऑटोबायोग्राफीज है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इनकी एक बार हम और चर्चा कर चुके हैं, चूँकि ये बहुत महत्वपूर्ण है, इनमें से एक आध प्रश्न अल्टरनेट ईयर्स में पूछा जाता रहा है। V V S Laxman two eighty one and beyond, Shahid Afridi game changer, Sachin Tendulkar playing it my way, Suresh Raina believe, P T Usha golden girl, Mary Kom unbreakable, Abhinav Bindra a shot at history. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इसमें, बाकी भी इंपॉर्टेंट हैं, आप एक नज़र उन पे भी डाल सकते हैं। तो ये आत्मकथा है जो क्रिकेट खिलाड़ी है या स्पोर्ट्स पर्सन है, अदर देन क्रिकेट खिलाड़ी भी इसमें शामिल है। Let's move to the next. ये जनरल साइंस जो सेक्शन आता है आपका यूकेपीएससी में, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चींटियों के अध्ययन को कहते हैं मिर्मे, मिर्मेकोलॉजी। प्याज कंद की विशेष गंध जो होती है वो होती है सल्फर यौगिक की वजह से। घाव का अध्ययन कहलाता है ट्रोमेटोलॉजी। विज्ञान की कौन सी शाखा ट्यूमर के बारे में बताती है तो उसको बोलते हैं ऑन्कोलॉजी। रोजा हिबिस्कस किसका वैज्ञानिक नाम है तो ये गुड़हल का वैज्ञानिक नाम है। भोजन के किस अवयव का सकल कैलोरीफिक मान सर्वाधिक होता है? बसा। ये यूपीपीएससी नहीं, यूकेपीएससी में जो जीएस में जनरल साइंस सेक्शन होता है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन से विटामिन बसा में घुलनशील नहीं होते हैं? विटामिन बी तथा सी। ये तो थ्री स्टार क्वेश्चन है। कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाता है? यकृत। It's also a three star question. Vitamin शब्द का जनक कौन है? कासिम, कासिमिर फंक, सी फंक भी बोल देते हैं। मानव शरीर का रुधिर बैंक कहलाता है प्लीहा। Let's move to the next. ये स्टैटिक जीके का ही कुछ इंपॉर्टेंट पोर्शन है। सारनाथ स्तंभ पर कुल कितने पशुओं की आकृतियां हैं? आठ। Grand old man of India Dadabhai Naoroji. कौन सा हार्मोन पादप वृद्धि का संदमन करता है? एस एस एब्सिसिक अम्ल। वृक्क की नली और लार ग्रंथ की नली के अस्तर का निर्माण कौन सा ऊतक करता है? घनाकार एपिथेलियम। कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक तंत्र की विफलता के प्रावधान को परिभाषित करता है? राष्ट्रपति शासन से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। पहली लोकसभा कब गठित हुई थी? सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन। कार्बन के किस अपर रूप में परमाणु फुटबॉल के आकार में व्यवस्थित होते हैं? Fullerene C sixty. Supreme court के एक न्यायाधीश की पदच्युत किस अनुच्छेद में होती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस अनुच्छेद में समाहित है? अनुच्छेद 124 के चार। ये यूपीपीएससी में एक बार क्वेश्चन आया था जिसके ऑप्शंस में 124 का वन, 124 का टू, 124 का थ्री, 124 का चार था ऑप्शन में, तो इसलिए इस क्वेश्चन को याद रखिए 124 के चौथे में। भारत स्काउट एवं गाइड कब से अस्तित्व में आया? तो 7 नवंबर 1950 से। किस वर्ष में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना आरंभ की गई थी वर्ष 2006 में। तो ये क्वेश्चन आपके सामने थे और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्टैटिक जीके के पोर्शन के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।